स्वागत है आपका Zee Business में। मैं हूं दीपांशु भंडारी और दमदार ग्लोबल संकेतों के साथ आज बाजार फिर से एक अच्छी शुरुआत के लिए तैयार होते हुए दिख रहे हैं। ढेरों एक्शन है। कल आखिरी घंटे में थोड़ी लड़खड़ाए बाजार पर आज संभलते हुए दिख रहे हैं। ग्लोबल मार्केट्स में एक अच्छा रिबाउंड आया है, कमोडिटी बाजार में भी भरपूर एक्शन है और आपके लिए कई सारे कमाई के मौके हम बताने वाले हैं आने वाले आधे घंटे में। शुरुआत करते हैं एक बार देख के इस समय Asia की स्क्रीन्स और साथ ही अमेरिकी फ्यूचर से किस तरह के संकेत आते हुए दिख रहे हैं। SGX nifty हल्की बढ़त के साथ दिन की ऊंचाई पर ट्रेड करते हुए दिख रहा है। कल हमने देखा डाउ में अच्छी तेजी बनी और नैस्डैक और S&P तो लगातार 5 दिनों से तेजी में है ही, उसका एक्शन भी आप देख रहे हैं। और बाकी के Asia के बाजार पे अगर आप नजर डालें तो जापान के बाजार करीब 0.5% ऊपर हैं। हांगकांग और चाइना के बाजार अभी अभी ट्रेड शुरुआत कर रहे हैं, वहां से भी अच्छे संकेत आ रहे हैं। चीन से इंटरेस्ट रेट के डेटा भी आने वाला है। तो कई सारे ट्रिगर्स हैं जहां पर हमारी नजर है। आइए जानते हैं ग्लोबल बाजारों के बारे में थोड़ी डिटेल्स में वरुण के साथ। वरुण बताएं, आज तो अच्छे संकेत आते हुए दिख रहे हैं।
बहुत अच्छे संकेत है और मैं बहुत अच्छे इसके लिए कह रहा हूँ ना दीप, क्योंकि नेगेटिव संकेतों को भी ग्लोबल मार्केट्स रिएक्ट नहीं कर रहे हैं, ये एक अच्छी बात है।
बिल्कुल।
आप देखिए IMF ने Asia का जो 2021 का जो Growth अनुमान है उसको काटा है, 7.6% से घटाकर 6.5% किया है। उसके बावजूद एशियन मार्केट्स अगर आप देखेंगे तो हरे निशान में ट्रेड कर रहे हैं। यूएस के मार्केट्स ओवरनाइट वहाँ भी अच्छी खासी तेज़ी देखने मिली। कल हम जब बंद हो रहे थे तो डाउ फ्यूचर में करीब 90-100 पॉइंट के आसपास की तेज़ी थी, लेकिन देखिए जब क्लोज हुआ तो डाउ जोन्स में करीब 200 पॉइंट के आसपास के गेंस थे। नैस्डैक फ्यूचर्स का भी यही हाल था, जब हम बंद हो रहे थे 40 पॉइंट की तेज़ी थी, लेकिन उसके बाद देखिए ओवरनाइट 110 पॉइंट के आसपास के गेंस देखने मिले। हालांकि यूएस के अपने रीजन से, क्योंकि वहाँ पे जो खासकर नतीजे आ रहे हैं वो काफ़ी दमदार है। J&J के जो नतीजे आए वो अच्छे थे, नेटफ्लिक्स, यूनाइटेड एयरलाइंस के बाजार बंद होने के बाद नतीजे आए वो भी अच्छे देखने मिले, तो उसका इंपैक्ट देखने मिला। इसके लिए आपने देखा कि नैस्डैक और S&P जो है वहाँ लगातार पांचवें दिन तेज़ी देखने मिली और डाउ भी 200 अंक के आसपास की उछाल दिखा रहा था। इनफैक्ट सब जगह अगर आप देखेंगे यूएस के मार्केट जो है वो ऑलमोस्ट लाइफ हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है और दीप सिर्फ मार्केट्स ही नहीं, बिटकॉइन भी लाइफ हाई के आसपास ट्रेड कर रहा है। ये आलम है, ये हाल है। तो आप इसी से समझ सकते हैं कि ग्लोबली जो ओवरऑल मूड और माहौल है वो काफ़ी अच्छा है। आज यूएस में IBM और टेस्ला के नतीजे आने वाले हैं, तो वहाँ पे नज़र होगी। यूरोप के मार्केट अगर आप देखेंगे तो वहाँ से भी संकेत अच्छे थे, कोई खराब संकेत नहीं थे, ठीक ठाक संकेत थे। कच्चा तेल फिर से एक बार $85 के पास जा चुका है और नेचुरल गैस के दाम में जो है वो थोड़ी बहुत गिरावट देखने मिली है। सोना और डॉलर जो है वो ऑलमोस्ट दायरे में ट्रेड कर रहा है, तो देखना होगा इसका कितना इंपैक्ट है। लेकिन हाँ, इसके साथ साथ और एक बात है दीप कि जो बॉन्ड यील्ड है 10 ईयर्स की वो 1.66 के पहुंच चुकी है, लेकिन उसके बावजूद अगर आप देखेंगे तो ग्लोबल मार्केट में कोई बहुत बड़ा गहरा इंपैक्ट नहीं है। इसके लिए मैं कह रहा हूँ कि अच्छे संकेतों पे आप ज़्यादा बेटर रिएक्ट कर रहे हैं, खराब संकेतों को मार्केट इग्नोर कर रहे हैं।
बिल्कुल, और ग्लोबल बाजार से तो दमदार हम एक्शन बनते हुए देख ही रहे हैं। रोज हम देख रहे हैं भारतीय बाजार में भी नए रिकॉर्ड्स की प्रक्रिया है लगातार 8 दिनों से।
आज देखते हैं किस तरह का एक्शन रहेगा। अनिल जी भी हमारे साथ जुड़ने वाले हैं, उससे पहले एक बार देख लेते हैं कि संस्थागत निवेशकों ने कल क्या किया और स्पेशली जो कल आखिरी एक घंटे की जो बिकवाली आई है वहां से थोड़े जो फंड्स के डेटा है उतने अच्छे नहीं दिख रहे। कैश की अगर बात करें तो एफआईएस ने तो करीब 500 करोड़ की बिकवाली करी है, पर उसके सामने डीआईएस जो डोमेस्टिक फंड है करीब 2600 करोड़ की बिकवाली करी है, तो बड़ा सेल फिगर वहां पर आपको आते हुए दिखा है। इंडेक्स फ्यूचर्स ने एफआईएस में जरूर अच्छी खरीदारी करी है, पर उसके सामने स्टॉक फ्यूचर्स में करीब 2150 करोड़ की बिकवाली है। कैसे समझना है एफआईएस डीआईएस का डेटा और साथ ही आज कौन से लेवल रहेंगे इंपॉर्टेंट बाजार के लिए, मिडवीक ट्रेडिंग सेशन है। आइए चलते हैं Zee Business के मैनेजिंग एडिटर अनिल सिंघवी के पास। Anil ji, good morning. Global markets तो आज बढ़िया संकेत दे रहे हैं, कल जो हमारे बाजार में हुआ वो कैसे समझे सर, और आज के लिए आपकी कहां पर नजर रहेगी?
गुड मॉर्निंग दीप। मुझे लगता है कि कल थोड़ा बहुत जो एक्शन ऊपर ऊपर नीचे उतार चढ़ाव का जो दिखाया है वो आज कम होना चाहिए और थोड़ी छोटी रेंज में बाजार ट्रेड करने चाहिए। अच्छी बात है कि ग्लोबल सपोर्ट आता हुआ दिख रहा है। लाइफ टाइम हाई आने के बाद में थोड़ी बहुत प्रॉफिट बुकिंग, थोड़ी बहुत वॉलेटिलिटी आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं और वो भी इंडेक्स में कोई बहुत ज्यादा नहीं, 500 पॉइंट का बैंक nifty ऊपर नीचे होना कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, nifty का 200 पॉइंट ऊपर नीचे होना बड़ी बात नहीं, लेकिन जिस तरह का रिएक्शन कई सारे stocks में आया और एक्चुअली उन stocks में कि जो ट्रेडर्स फेवरेट हैं या जहाँ पर लॉन्ग पोजीशन जरूरत से ज्यादा बनी हुई, तो वो जो तेज गिरावट दिखी है कई सारे stocks में वो शायद ट्रेडर्स को परेशान करती हुई दिखी है। तो आज हल्की फुल्की रिकवरी वहां पर भी हो सकती है, हल्की फुल्की रिकवरी आप मार्केट में भी देख सकते हैं। लेकिन बात वही है कि आपको इस मार्केट में अपनी ट्रेडिंग पोजीशन को प्रॉपरली मैनेज करना जरूरी है। थोड़ा कम पोजीशन रखें और स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉसेज और एंट्री एग्जिट पॉइंट का ध्यान रखना जरूरी है। जहां तक आज के सपोर्ट का सवाल है, बाजार में कमजोरी तभी होगी जब 18,350 के नीचे ट्रेड करना शुरू करे। जब तक 18,350 के नीचे बाजार ट्रेड नहीं करता तब तक आप ये मान के चलें कि बाजार मजबूत नहीं, बेहद मजबूत है। उसके बाद अगर 18,350 टूटता है तो 18,150, 18,200 बहुत ही स्ट्रॉन्ग सपोर्ट जोन है, वहां पर आपको सारी शॉर्ट्स कवर करने हैं और फ्रेश खरीदारी भी करनी चाहिए। तो इमीडिएटली आज के लिए पहला जो सपोर्ट पॉइंट है 18,350, 18,375 मान के चलें कल के लोज के आसपास का, ये आपके लिए सपोर्ट का काम करेगा। ऊपर एक बार 18,475 के आसपास हल्की फुल्की रुकावट है, वहां पर हम खुलेंगे। उसके बाद 18,550, 18,600 ये वो जगह है जहां पर आने पर आपको प्रॉफिट बुकिंग और हल्की फुल्की बिकवाली करनी चाहिए। ये रेंज है जहां पर आपको थोड़ा ध्यान रखना है। बैंक nifty का जहां तक सवाल है, बैंक nifty कमजोर तभी होगा जब 39,350 के नीचे ट्रेड करना शुरू करे। जब तक 39,350 के ऊपर है तब तक बैंक nifty कमजोर बिल्कुल भी नहीं है। इसलिए आज के लिए सपोर्ट जोन 39,350, 39,400 मानकर चलें और 40,000 के जितना नजदीक पहुंचे वहां प्रॉफिट बुकिंग आने की संभावना है, तो 39,900, 40,000 के आसपास आपको प्रॉफिट बुकिंग करनी चाहिए। तो ये रेंज है, इस रेंज को आपको ट्रेड करना है, उस पर आपको ध्यान रखना है।
क्लियर है सर। तो चलिए, ये है आपके लिए इंपॉर्टेंट लेवल्स और कल के जो लोज हैं वो पहला इंपॉर्टेंट सपोर्ट आपको बनते हुए दिखेगा। एंड ऑफ कोर्स अनिल जी से उनकी स्ट्रैटेजी भी लेंगे 8 बजे और फिर पूरे मार्केट सेटअप के बारे में भी करेंगे उनके साथ चर्चा। पर आइए उससे पहले आज एक्शन पैक्ड दिन होने वाला है और खबरों के लिहाज से भी आज काफ़ी सारे नतीजे ऑलरेडी आ चुके हैं और काफ़ी सारे नतीजे आने वाले हैं। तो सारी खबरें, सारे ट्रिगर्स जानते हैं इनके बारे में कुशल के साथ। कुशल, गुड मॉर्निंग, बताएं आज कहां पर है बाजार की नजर?
Good morning Deepanshu. आप देखिए F&O space से काफ़ी सारे नंबर्स आने वाले हैं जिसमें Jubilant Food, Havells India, L&T Finance Holdings और सिंजीन पर आपको फोकस रखना होगा। इनफैक्ट यहाँ पर पीएम मोदी जो है आज CEO और एक्सपर्ट्स ग्लोबल ऑयल और गैस सेक्टर्स के वहाँ पर वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के जरिए उनसे इंटरेक्शंस करने वाले हैं, तो ये यहाँ पर भी हमारी नज़र रहेगी। साथ ही महाराष्ट्र में आज कॉलेजेस जो हैं खुलते हुए नज़र आएंगे। इनफैक्ट मुंबई एयरपोर्ट में T1 terminal खोलने को मंजूरी मिल चुकी है और आज से यहाँ पर आपको जो है T1 खुलता हुआ नजर आएगा। साथ ही धानी सर्विसेज पूंजी जुटाने पर बोर्ड बैठक भी होने वाली है। भारत गियर्स भी फोकस में रहेगा क्योंकि राइट्स इशू पर बोर्ड बैठक होने वाली है और RCF ex dividend आज ट्रेड करेगा। 1.7 रुपीस पर share का डिविडेंड का ऐलान किया था। शॉर्ट टर्म ASM में कुछ स्टॉक शॉर्टलिस्ट हुए हैं जिसमें Borosil limited, United Drilling Tools शामिल है। पर जो शॉर्ट टर्म ASM से बाहर निकले हैं उसमें पंजाब अल्कलीज एंड केमिकल्स और सुवेन लाइफ साइंस जो है यहाँ पर आते हुए दिखे हैं। इनफैक्ट ASM में जो शॉर्टलिस्ट हुए हैं आइनॉस स्टारवोल्यूशन और सिनेलाइन इंडिया पर भी आपको नजर रखनी होगी। और एक प्राइस बैंड रिविजन हुआ है Paras defence and space technology में हाल ही की लिस्टिंग है और 20% से घटाकर अब नया प्राइस बैंड 10% कर दिया गया है। पोस्ट मार्केट नंबर्स भी आए थे जिसमें नेस्ले इनलाइन नंबर्स हैं, मार्जिन स्लाइटली बेटर दिख रहे हैं। आय करीबन करीबन 10% बढ़कर 3,882 करोड़ पर आई है। साथ ही कंपनी का जो मार्जिन है वो 24.5% पर आता हुआ दिखा है 25.4% के मुकाबले। पर हमारा जो अनुमान था वो 23.5% का था और प्रॉफिट करीब 5.25% बढ़ती हुई दिखी है। घरेलू सेल्स ग्रोथ करीब 10% पर आई है, यहाँ पर भी फोकस है। साथ ही ACC यहाँ पर जो नंबर्स आते हुए दिखे हैं ये भी इनलाइन है। स्ट्रॉन्ग सेट ऑफ नंबर्स कुछ एक पैरामीटर्स पर हैं, जहां पर अगर आप आय देखें कंपनी की तो करीबन 6% बढ़कर 3,750 करोड़ पर आई है। साथ ही कंपनी की मार्जिन्स 18.9% पर स्टेबल साइड पर हमें देखने को मिल रही है और कंपनी का मुनाफा जो है करीब 23% बढ़कर 450 करोड़ पर आया है। L&T technology services, L&T Infotech के बाद LTTS ने भी बेहतरीन दमदार नतीजे पोस्ट किए हैं, जहां पर डॉलर आय करीब 5.5% बढ़ती हुई दिखी है और कंपनी की मार्जिन 17.3% से बढ़कर 18.4% पर आई है। हमारा अनुमान 16.6% का था और जो मार्जिन हैं ये हाईएस्ट ऑपरेटिंग मार्जिन रिपोर्टेड है बाय the company और गाइडेंस भी बढ़ाई गई है इन्होंने। 16 से 18% गाइडेंस आने का हम अनुमान करके चल रहे थे, उसके मुकाबले 19 से 20% की गाइडेंस रेंज कंपनी ने दर्ज की है। नवीन फ्लोराइन, यहाँ पर भी जो नंबर्स हैं थोड़े कमजोर साइड पर देख रहे हैं। सालाना आधार पर कंपनी का जो आय है वो करीब 6% बढ़कर 340 करोड़ पर आया है, पर मुनाफा लगभग 7% गिरकर 63 करोड़ पर आता हुआ दिखा है। 5 रुपये प्रति share का डिविडेंड का भी कंपनी ने ऐलान किया है। आईसीआईसीआई प्रूडेंशियल नंबर्स अच्छे हैं। यहाँ पर जो नेट प्रीमियम इनकम है वहाँ पर करीब 8.5% का इजाफा देखने को मिला है 9,286 करोड़ पर, और कंपनी के मुनाफे में 46.5% का उछाल आता हुआ नजर आ रहा है। Tata Steel BSL strong set of numbers हैं, मार्जिन 20% से बढ़कर 29% और कंपनी का जो मुनाफा है वहां पर 342 करोड़ का फिगर था पिछले साल और अब इस बारी 1840 करोड़ का आंकड़ा आता हुआ दिख रहा है। आईसीआईसीआई सिक्योरिटीज भी नंबर्स बेहतर साइड पर दिख रहे हैं, मुनाफे में 26% का उछाल है और मार्जिन्स भी 60.7% से बढ़कर 63% पर आई है। और दो खबरें हैं अंत में मेरे पास, जिस पर दीपक फर्टिलाइजर यहाँ पर बोर्ड बैठक में QIP के जरिए पूंजी जुटाने पर फैसला ले लिया गया है। अब फ्लोर प्राइस 422 रुपये 48 पैसे प्रति share तय किया गया है और इशू प्राइस अगर अप्रूव होता है तो 22 अक्टूबर को यहाँ पर फिर से बोर्ड बैठक होने वाली है और फ्लोर प्राइस पर अतिरिक्त 5% डिस्काउंट भी संभव है। एस्ट्रल लिमिटेड, यहाँ पर कंपनी ने फॉसेट्स और सैनिटरी सेगमेंट में उतरने का फैसला किया है, तो ये एक इंपॉर्टेंट अपडेट एस्ट्रल लिमिटेड के लिए।
बिल्कुल, ये इंटरेस्टिंग अपडेट आ रहा है। एस्ट्रल अपने कारोबार को बढ़ा रहा है और नई दिशा में कंपनी जा रही है। ऑलरेडी जिस स्पेस में उसमें तो मार्केट लीडर है, पर एक और इंटरेस्टिंग एडिशन एस्ट्रल के लिए, तो इस पर भी रखेंगे नजर। ढेरों और stocks हैं। शुक्रिया कुशल इनके बारे में हमें बताने के लिए। आइए अब आपको कुछ बेहतरीन ट्रेडिंग कॉल्स और आज के लिए रणनीति बता दें। हर रोज की तरह HDFC securities के VK Sharma साहब ने एक ऑप्शंस की दमदार स्ट्रैटेजी दी है हमारे स्पेशल शो बाजार आज और कल में। आइए देख लेते हैं कौन सा स्टॉक है पसंद उनको।
इन्फोसिस का अक्टूबर सीरीज का 1840 का कॉल ऑप्शन आप खरीदें, 20 रुपए में ये ट्रेड हुआ है लास्ट, 20 के से नीचे लें, लेकिन स्टॉप लॉस आपको रखना पड़ेगा 1400, टारगेट इसमें रहेगा 30।
चलिए, इन्फोसिस जो पिछले कुछ दिनों से तेजी में है, आज भी अच्छा एक्शन दिखा सकता है। 1840 की कॉल पर खरीदारी की राय है शर्मा साहब की। कुछ और बेहतरीन ट्रेडिंग कॉल्स आपके लिए चॉइस ब्रोकिंग, HDFC life, ये है इन्हें पसंद। कैश में आप खरीदारी कर सकते हैं 703 के लेवल के आसपास। यहां पर आपको स्टॉप लॉस अपना रखना है 689, 689 और टारगेट होगा 730 रुपए का। आनंद राठी की तरफ से आज हीरो मोटो पर बुलिश व्यू बनते हुए दिख रहा है, खरीदारी कर सकते हैं हीरो मोटो पर। स्टॉप लॉस 2840 का रहेगा और टारगेट आपका 2980 का होना चाहिए। सेंट्रम ब्रोकिंग इन्हें पसंद है मनापुरम फाइनेंस। कल भी हमने देखा काफी सारी NBFCs action में थी। मनापुरम खरीदारी करके चले, 197 का होगा आपका स्टॉप लॉस और 206 ये होगा आपका टारगेट। और साथ ही सीमेंस कल भी बढ़िया एक्शन में दिखा, करीब 5% की तेजी रही। यहां पर आज भी मोमेंटम बन सकता है, खरीदारी करें। 2275 का आपका होगा स्टॉप लॉस और साथ ही 2380 का आपको रखना है टारगेट। तो ये है आपके लिए कुछ बेहतरीन कॉल्स आज के लिए। कुछ और कॉल्स और बाजार पर स्ट्रैटेजी लेकर तैयार है हमारे साथ कोटक सिक्योरिटीज के श्रीकांत चौहान साहब। श्रीकांत जी गुड मॉर्निंग, बताएं आज सबसे पहले बाजार में आपकी कहां पर है नजर?
Good morning Deepanshu. देखिए, वैसे मार्केट अगर एक ही दिन में अगर आप देखें तो काफी अच्छा एक बड़ा करेक्शन दे चुका है और मुझे लगता है कि 18,400 से लेकर 18,350 के रेंज में मार्केट में काफी बढ़िया सपोर्ट है। अगर आप 5 डेज एवरेज को देखेंगे तो वहां पे भी हमें लगता है कि शायद वो भी सपोर्ट ऑफर करेगा मार्केट के लिए। तो हमें लगता है कि इनिशियली अगर मार्केट अगर गैप अप अगर होता है तो आप जो भी बाइंग करनी है वो अवॉइड कीजिए, because कल का जो सेल ऑफ था वो काफी स्टीप था। लेकिन अगर मार्केट अगर करेक्शन में अगर आ जाता है, इमीडिएटली अगर मार्केट 18,350 के रेंज में अगर आ जाता है तो वहां पे कॉन्ट्रा ट्रेड लिया जा सकता है 18,300 के स्टॉप लॉस के साथ। हमें लगता है कि अभी मार्केट थोड़ा और वक्त निकालेगा, एक छोटी रेंज में रहेगा मार्केट। 18,300 से लेकर 18,500 के रेंज में मार्केट थोड़ा वक्त निकाल सकता है। बैंक nifty में जरूर हमें थोड़ी सी अपटिक देखने को मिल सकती है, लेकिन वहां पर भी हमें लगता है कि ब्रॉडर मार्केट में तेजी के बजाय अगर आप फोकस करें अगर किसी स्पेसिफिक स्टॉक पे तो वहां पे अच्छी तेजी बन सकती है। जैसे बैंक ऑफ बड़ौदा अच्छा लग रहा है, या तो स्टेट बैंक अच्छा लग रहा है, या तो एक्सिस बैंक अच्छा लग रहा है, तो यहाँ पे फोकस कीजिए और स्टॉक स्पेसिफिक व्यू रखिए।
स्पेसिफिक व्यू लेना है कुछ और stocks पर श्रीकांत जी आपसे राय लेनी है, पर उससे पहले आपके कोई पसंदीदा ट्रेडिंग आइडिया सर आज के लिए?
बिल्कुल, इनफैक्ट दीपांशु, अगर मुझे लगता है कि टेक्नोलॉजी stocks में तेजी बनी रहेगी और वहां पे हमें लगता है कि जो ओरेकल फाइनेंस है, OFSS, वहां पे फोकस करना है। ये स्टॉक में कल हमने एक अच्छा एक स्विंग ब्रेकआउट, टेक्निकल ब्रेकआउट देखा था और स्टॉक की जो एक क्लोजिंग आई थी वो लेकिन वापस थोड़ी सी डाउन थी, तो 4850 4900 के रेंज में इसे बाय किया जा सकता है, खरीदा जा सकता है। 4800 का स्टॉप लॉस रखें और हम टारगेट रख सकते हैं तकरीबन यहाँ से 5100 5150 के। साथ ही साथ हमें लगता है कि अगर इसके अलावा अगर किसी स्टॉक में फोकस करना है तो मुथूट फाइनेंस पे फोकस करें, because Muthoot finance, Manappuram finance, यहाँ पे हमने लगातार एक अच्छी बाइंग देखी है और हमें लगता है कि इंटरनेशनल मार्केट में भी गोल्ड में एक अच्छी तेजी बन सकती है आने वाले दिनों में। तो मुथूट फाइनेंस को करंट लेवल से बाय किया जा सकता है। 1540 1550 के करीब हमें मिल रहा है। 1500 का स्टॉप लॉस रखें और 1630 के टारगेट्स के लिए इसे खरीदा जा सकता है।
ओके, तो NBFCs, banks and financials यहाँ पर रखिए नजर, और साथ ही IT यहाँ पर भी आपने कल बढ़िया एक्शन बनते हुए देखा है। अच्छा श्रीकांत जी, कुछ stocks जहां पर कल हमने देखा कि एंड में काफी ज्यादा उतार चढ़ाव हुआ, उस पर भी आपकी राय लेनी है। जिस तरह से कल IRCTC गिरा सर, ऊंचाई से अगर देखें तो 25% की गिरावट देखी थी इंट्राडे लेवल पर, अगर आप इंट्राडे हाई से लो देखें, और टुवर्ड्स एंड ऑफ ट्रेड भी हमने देखा थोड़ी रिकवरी स्टॉक ने अच्छी अटेम्प्ट करी, 7% नीचे बंद हुआ, पर कैसे देखें इस वॉलेटिलिटी को?
हमें लगता है कि ये जितने भी स्टॉक है कि जहाँ पे हम लोगों ने एक एबनॉर्मल रैली देखी थी और उस एबनॉर्मल रैली के बाद एक बड़ा सेल ऑफ देखा है, तो हमें इनके F&O के स्टैटिस्टिक्स भी देखने हैं कि जहाँ पे काफी बड़ा एक जंप आया है, तो क्लियरली इंडिकेट करता है कि इन सब stocks में एक बार और अच्छा वक्त निकल सकता है। बट एक बात तय है कि आने वाले दिनों में यानी कि ये जो IRCTC है वहाँ पे स्टॉक स्प्लिट आने वाली है, तो हमें लगता है कि इसकी वजह से इसमें जो भी करेक्शन अगर और आता है तो वहाँ पे बाइंग बन सकती है। तो 4500 के करीब इसमें काफी बड़ा सपोर्ट है, वहां पे बिल्कुल इसे बाय किया जा सकता है। और इसके साथ साथ मुझे लगता है कि डीमार्ट में अच्छा एक सेल ऑफ हमने देखा था, तो वहां पे भी 4500 4600 के करीब काफी बड़ा सपोर्ट है और हमें लगता है कि बिल्कुल इसे बाय ऑन डिप्स किया जा सकता है, because ये जो stocks है वो आने वाले कुछ महीनों में या आने वाले कुछ क्वार्टर्स में अच्छा एक और एक हमें रिबाउंड दिखा सकते हैं और इसमें जो ट्रेंड है वो बिल्कुल बना रहेगा। लेकिन ये जो करेक्शन है वो इनिशियल करेक्शन है और बिल्कुल इनिशियल करेक्शन को बड़े सपोर्ट पे खरीदा जा सकता है।
बिल्कुल, तो सपोर्ट 4500 के करीब आता है IRCTC के लिए। ऑफकोर्स वहां से तो काफ़ी दूर है और कल हमने एंड में भी अच्छी रिकवरी देखी। अच्छा श्रीकांत जी, कल जिस तरह से दो FMCG दिग्गजों में गिरावट आई, HUL उसके नतीजे के बाद स्पेशली वॉल्यूम ग्रोथ से थोड़ा बाजार डिसअपॉइंट हुआ और ITC में हमने 6% की गिरावट देखी, क्या ये फिर से खरीदारी के मौके हैं या फिर थोड़ा यहाँ पर और कमजोरी आ सकती है?
देखिए, वैसे HUL के नतीजे तो अच्छे थे, लेकिन जो कमेंट्री थी वहां पे एक गड़बड़ हुई है और इसी वजह से स्टॉक नीचे आया है। लेकिन हमें लगता है कि ऑलरेडी स्टॉक करेक्टेड है और 2550 से लेकर 2500 के रेंज में इसमें काफी बढ़िया सपोर्ट है। इनफैक्ट कल एक बार वो कमेंट्री के बाद गिरा था लेकिन संभल भी गया था स्टॉक, तो हमें लगता है कि बिल्कुल इसे खरीदा जा सकता है, because अगर आप फंडामेंटली देखें तो उसमें अपसाइड पोटेंशियल काफी है और टेक्निकली भी अगर आप देखें तो स्टॉक ऑलरेडी करेक्टेड है। तो करंट लेवल से तो हमें लगता है कि बिल्कुल इसे खरीदा जा सकता है अगर मीडियम टर्म व्यू है तो, और अगर वेरी शॉर्ट टर्म अगर व्यू है तो 2500 के रेंज में खरीदे और 2450 का स्टॉप लॉस रखें। साथ ही साथ हमें लगता है कि ITC में जो एक सेल ऑफ आया था वो भी एक स्पेसिफिक न्यूज फ्लो के पीछे आया है, लेकिन जो इसमें मोमेंटम बना है वो क्लियरली इंडिकेट करता है कि आने वाले दिनों में ये भी स्टॉक परफॉर्म करेगा और कल काफी अच्छी तरीके से करेक्ट हो चुका है। तो 245 के करीब तो बिल्कुल इसे बाय किया जा सकता है और 245-50 के रेंज में इनफैक्ट बाय किया जा सकता है और एक थोड़ा बड़ा स्टॉप लॉस रखे, 235 का स्टॉप लॉस रखे। हमें लगता है कि ये स्टॉक आने वाले कुछ दिनों में या कुछ हफ्तों में काफी अच्छा परफॉर्मेंस दिखाएगा और 270 से लेकर 280 के टारगेट से दिखा सकता है।
बिल्कुल, तो चलिए नजर रखिए, आज थोड़ा बाउंस बैक आना चाहिए जिस तरह से कल काफी तेज गिरावट हुई, but support levels Shrikant ji ने आपको बता दिए हैं, अहम लेवल्स जो इंपॉर्टेंट रहेंगे इन काउंटर्स के लिए। बहुत बहुत शुक्रिया श्रीकांत जी हमारे साथ जुड़ने के लिए और बाजार पर अपनी राय बताने के लिए।
ये तो रही इक्विटी मार्केट्स की बात, पर जिस तरह से कमोडिटी बाजार में तेजी बनी हुई है, आज क्या रणनीति बनानी है, आइए इसके बारे में भी हम जानते हैं। हमारे साथ जुड़ रहे हैं आनंद राठी कमोडिटीज के जिगर त्रिवेदी। जिगर, गुड मॉर्निंग। सबसे पहले तो कच्चे तेल में करते हैं शुरुआत, क्योंकि कल फिर से बढ़िया एक्शन बनते हुए दिखा। आज के लिए कच्चे तेल पर क्या रणनीति रहेगी आपकी? जिगर, क्या आप मेरी आवाज सुन पा रहे हैं?
Good morning.
जी बताएं, कच्चे तेल पर आज क्या करना है?
है यहाँ पे and November contract one can go.
Okay, थोड़ा थोड़ा ऑडियो में इशू आ रहा है जिगर की तरफ से, पर जो उन्होंने स्ट्रैटेजीज दी हैं वो मैं आपको बता देता हूं। सबसे पहले तो कच्चे तेल में देखिए, कल भी हमने जबरदस्त एक्शन यहां पर बनते हुए देखा, आज भी खरीदारी की राय है, पर इन लेवल्स पर खरीदारी नहीं करनी है। डिप का इंतजार करें, 6210 के करीब अगर आपको कच्चा तेल डिप करते हुए दिखता है तो वहां पर करें खरीदारी, फिर वहां पर आपका स्टॉप लॉस बनेगा 6170 का और आपका टारगेट होना चाहिए 6290। इसके अलावा गोल्ड, इस पर आपको बिकवाली करनी है। दिसंबर कॉन्ट्रैक्ट गोल्ड का बेचना है 47,300 के लेवल्स के आसपास। स्टॉप लॉस लगाइए 47,400 का और टारगेट होगा 47,100। और इसके साथ ही कॉपर, यहां पर भी आज आप बिकवाली करके चल सकते हैं। अक्टूबर कॉन्ट्रैक्ट बेचे 793 के लेवल पर, स्टॉप लॉस 796 और टारगेट 786। तो कच्चे तेल में करनी है खरीदारी, पर उसके सामने गोल्ड और कॉपर यहां पर करके चलेंगे बिकवाली। यह है आपके लिए आनंद राठी के जिगर त्रिवेदी की राय। बाजार पर एक बार नजर डाल दीजिए, ऊंचाई से थोड़ा फिसला है एसजीएक्स nifty पर 18,450 के पास आराम से होल्ड करते हुए दिख रहा है। डाउ फ्यूचर्स कल की तेजी के बाद एकदम सपाट है। एशिया के बाजारों में अच्छा कारोबार है, जहां पर जापान और हांगकांग में 0.75% की तेजी है। चीन के बाजार हल्के सुस्त हैं, इंटरेस्ट रेट उनका एक्शन आया है, लगातार 8वें महीने इंटरेस्ट रेट्स में चाइना में कोई बदलाव नहीं होते हुए दिखा है।